वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। मैं सीमा सिंह आप सभी धर्म प्रेमियों को सादर प्रणाम करती हूँ। आज मैं आपको धर्मराज जी की एक प्राचीन कहानी सुनाने जा रही हूँ। मकर संक्रांति के दिन से धर्मराज जी की कहानी सुनने का नियम लिया जाता है और व्रत किया जाता है। अगर आपने मकर संक्रांति के दिन से धर्मराज जी का व्रत करने का नियम लिया है तो आपको कहानी भी सुननी चाहिए। इससे व्रत के साथ में कहानी सुनने का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम धर्मराज जी की कहानी सुनते हैं। एक बार एक गांव में एक राजा अपनी दो रानियों के साथ रहता था। राजा बड़ा ही दयालु, दानप्रिय और धर्मात्मा प्रवृत्ति का था। एक दिन राजा ने खाने की मेज पर अपनी दोनों रानियों से पूछा कि हे प्रिय, तुम दोनों आज मुझे सच सच बताओ कि तुम दोनों किसके भाग्य का खाती हो। तब छोटी रानी झट से बोली कि महाराज, मैं तो आपके भाग्य का खाती हूँ। तब बड़ी रानी बोली, महाराज, प्रत्येक मनुष्य अपनी अपनी किस्मत की खाता है, लेकिन महाराज मैं झूठ नहीं बोलना चाहती और ना ही मैं चापलूसी करना चाहती हूँ। मैं तो धर्मराज जी की भक्त हूँ, मैं तो धर्मराज जी का दिया खाती हूँ। उसी समय राजा को ऐसा सुनते ही राजा को अत्यंत क्रोध आया। राजा खाने की मेज से उठकर खड़े हो गए। तब राजा ने कहा कि मैं तुम सबके लिए कीमती गहने और कीमती वस्त्र लेकर आता हूँ, तुम्हें अच्छे से अच्छा खाने को देता हूँ, पूरी प्रजा की मैं देखभाल करता हूँ कि कोई भूखा न सोवे। फिर तुम किस बूते से कहती हो कि प्रत्येक मनुष्य अपनी किस्मत की खाता है? अगर मैं तुम्हें एक दिन भी भोजन न दूं तो क्या तुम्हारे धर्मराज जी आकर तुम्हें भोजन देंगे? तब बड़ी रानी बोली कि महाराज, मैं तो इतना जानती हूँ कि मेरे धर्मराज जी मुझे भूखा जरूर उठाएंगे, लेकिन भूखा सोने नहीं देंगे। राजा को अब तो और भी ज़्यादा क्रोध आया। राजा ने उसी समय बड़ी रानी को एक दासी के साथ उजाड़ महल में जाकर रहने का आदेश दे दिया। बड़ी रानी कुछ नहीं बोली, चुपचाप राजा को प्रणाम करके चली गई।
और उजाड़ महल में जाकर बड़ी रानी धर्मराज जी की स्तुति करने लगी। उस उजाड़ महल में न तो रोशनी थी, न पानी और न ही कोई खाने पीने का सामान था। तभी वहाँ आकाशवाणी हुई। धर्मराज जी ने बड़ी रानी से कहा कि पुत्री, तुम्हें किसी चीज की कोई कमी नहीं होगी। उसी समय उजाड़ महल सुंदर महल में बदल गया। अन्न धन के भंडार भर गए। महल के चारों ओर सुंदर बाग बगीचे हो गए। मीठे मीठे रसीले फलदार वृक्ष हो गए। जब दासी ने देखा तो उसे महान आश्चर्य हुआ। दासी बड़ी रानी के चरणों में गिर पड़ी और बोली कि हे महारानी, आज से मैं भी धर्मराज जी की कहानी सुनूंगी और व्रत करूंगी। मुझे तो अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा। धर्मराज जी का चमत्कार देखकर मैं तो हैरान और परेशान हो गई। अब बड़ी रानी व दासी नियम से धर्मराज जी की कहानी सुनने लगी और व्रत करने लगी और रोज चिड़ी कबूतरों को दाना पानी देने लगी, गाय को चारा खिलाने लगी, प्रजा के गरीब लोगों को अन्न, वस्त्र और रुपया कंबल दान करने लगी। उधर राजा ने धर्मराज जी का अपमान किया। उसकी वजह से उसे धर्मराज जी का कोप सहना पड़ा। उसके राज्य में अकाल पड़ गया। राजा का पूरा राजकोष खाली हो गया। राजा रानी के साथ प्रजा को भी भूखों मरने की नौबत आ गई। धीरे धीरे प्रजा को मालूम चला कि बड़ी रानी खूब दान पुण्य करती है। अब तो पूरी प्रजा बड़ी रानी के पास आकर भिक्षा मांगने लगी। बड़ी रानी सबको अन्न, वस्त्र, रुपया, कंबल दान देने लगी। एक दिन एक मंत्री ने राजा से जाकर कहा कि हे राजन, आपकी बड़ी रानी पूरी प्रजा को अन्न धन बांट रही है। हमें भी जीवन निर्वाह के लिए उनसे अन्न धन मांगना चाहिए। राजा को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा सोच में पड़ गया। फिर राजा, रानी और सभी मंत्रीगण बड़ी रानी के पास उजाड़ महल में उनसे मिलने पहुंच गए। राजा को और भी अचंभा हुआ कि उजाड़ वीरान सा यह महल अचानक इतना सुंदर और हरियाली से कैसे युक्त हो गया।
राजा ने बड़ी रानी से पूछा कि हे रानी, क्या तुम कोई जादूगरनी हो या तुम कोई टोने टोटके जानती हो? यह असंभव सा दिखने वाला कार्य कैसे संभव हो गया? तुम्हारे पास इतना धन कहाँ से आया जो तुम पूरी प्रजा को अन्न धन बांट रही हो? तब रानी ने कहा कि हे महाराज, यह सब कुछ मेरे धर्मराज जी ने किया है। यह सब कुछ धर्मराज जी ने संभव बनाया है। अब राजा की आंखें खुल चुकी थी। राजा ने बड़ी रानी व धर्मराज जी से अपनी गलती की क्षमा मांगी। फिर राजा ने पूरे नगर में ये ढिंडोरा पिटवा दिया कि सभी धर्मराज जी की कथा सुने, व्रत करें और उद्यापन करें। फिर राजा भी अपनी दोनों रानियों के साथ धर्मराज जी का व्रत करने लगा, पूजा करने लगा। कुछ समय बाद राजा का सारा ऐश्वर्य और वैभव उसे वापस प्राप्त हो गया। राजा अपनी दोनों रानियों के साथ इस लोक के सभी सुख भोग कर मरने पर स्वर्ग का अधिकारी हुआ। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। इस तरह आज मैंने आपको धर्मराज जी की कहानी सुनाई। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगी। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे की कथा कहानी के लिए भी आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।